Hello friends, welcome to study masti. दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे भारत में राष्ट्रीय पार्टी। आइए दोस्तों जानते हैं। दोस्तों, भारत में लगभग कितने राष्ट्रीय पार्टी हैं और कितने राष्ट्रीय पार्टी है ना दर्जा वापस लिए हैं, सभी को एक नज़र में जानेंगे। आइए दोस्तों जानते हैं। भारत निर्वाचन आयोग ने है ना आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया है। 10 अप्रैल 2023 को आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है ना बन गई है, National party बन गई है दोस्तों। लेकिन कुछ राजनीतिक पार्टी है ना राष्ट्रीय पार्टी है ना दर्जा वापस ले लिया गया है। दोस्तों, राष्ट्रीय पार्टी अब देश में लगभग है ना छः राष्ट्रीय पार्टी है ना बन गई है। कितना बन गए? छः राष्ट्रीय पार्टी। एक नंबर में है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसको आईएनसी से भी है ना सूचित करते हैं। दोस्तों, दो नंबर में है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, इसको सीपीआईएम से भी जानते हैं। दोस्तों, तीन नंबर में है भारतीय जनता पार्टी, इसको बीजेपी के नाम से भी जानते हैं। हाल ही में बीजेपी का ही सरकार है। दोस्तों, चार नंबर में है बहुजन समाज पार्टी। पाँच नंबर में है दोस्तों नेशनल पीपुल्स पार्टी, इसको एनपीपी के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, हाल ही में नई राष्ट्रीय पार्टी बनी है छः नंबर में, आम आदमी पार्टी, इसको ए ए पी के पी से भी जानते हैं। दोस्तों, राष्ट्रीय पार्टी से दर्जा वापस लिया है जो पार्टी है शरद पवार की है ना, पवार की पार्टी है एनसीपी, और है एक सीपीआई, और एक है Trinamool TMC, Trinamool Congress party, ये ममता बनर्जी की है, ममता बनर्जी की पार्टी है। यह है ना, राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा वापस ले लिया गया है। लेकिन दोस्तों, उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के है ना, एक है ना राष्ट्रीय लोकदल पार्टी है ना, एक राज पार्टी से ना वापस ले लिया गया है। यह है ना राष्ट्रीय लोकदल पार्टी है जो राज्य पार्टी से है ना वापस ले लिया गया है। दोस्तों, I hope video अच्छा लगा है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।